तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश वन रक्षक एवं जेल विभाग का एग्जाम चल रहा है। जैसा कि आपको पता है, आज हम लेकर के आ गए हैं 28 मई सेकंड शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस। अब देखिए, इसे सेकंड शिफ्ट कहिए या फिर फर्स्ट शिफ्ट कहिए, क्योंकि व्यापम ने कुछ ऐसा सिस्टम कर दिया पता ही नहीं चल रहा सेकंड शिफ्ट है कि फर्स्ट शिफ्ट है। टाइमिंग आपको हम बता दे रहे हैं, ये जो आपकी टाइमिंग है साढ़े बारह से ढाई बजे के बीच में जो एग्जाम चलता है उसका एग्जाम एनालिसिस हम लेकर के आ गए हैं। ठीक है, बहुत से लोग यहाँ पर वीडियो में कमेंट आकर करते हैं ये प्रश्न आए नहीं थे, ये प्रश्न नहीं आए थे। तो भाई पहले आप ये देख लीजिए कि कौन से शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस हो रहा है और आपकी कौन सी शिफ्ट थी। ठीक है ना, अगर आपकी कोई और शिफ्ट है और हम एग्जाम एनालिसिस किसी और शिफ्ट का करा रहे हैं तो आपके क्वेश्चन मैच नहीं करेंगे। ठीक है, तो कमेंट करने से पहले कृपया देख लीजिए कि कौन से शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस हम करा रहे हैं। चलिए आगे, किसी भी शिफ्ट में आपका एग्जाम हो तो आप अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three इस नंबर पर अपने नाम के साथ में जरूर भेजेंगे। आज जो हमें प्रश्न भेजे हैं राघवेंद्र सिंह और अर्चना जी, इन दोनों लोगों ने आज के हमें प्रश्न भेजे हैं। ठीक है, तो काफ़ी सारे प्रश्न हमको मिल गए हैं और सारे के सारे प्रश्न जो हैं वो हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक हैं। ठीक है, भाषा थोड़ा सा इधर उधर हो सकती है क्योंकि सेम टू सेम प्रश्न नहीं याद रहते हैं। ठीक है ना, लेकिन फिर भी आपको बताना है कि आप क्या ये प्रश्न आपके एग्जाम में आए थे या नहीं आए थे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे अगर आपका एग्जाम साढ़े बारह से ढाई बजे वाली शिफ्ट में था तो। ठीक है, चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगातार हम एग्जाम एनालिसिस इसी तरह से 20 जून तक लगातार हम एग्जाम एनालिसिस लेकर के आने वाले हैं। डिटेल में हर एक प्रश्नों के बारे में आपको जानकारी देंगे। वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, लास्ट में आपको बताएंगे कि आज हाईएस्ट टॉप फाइव नंबर हमें कौन कौन से मिले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जीके, जीएस और साइंस के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। आज का पहला क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश का कौन सा ऐसा जिला है जो महाराष्ट्र के साथ में सीमा साझा करता है, महाराष्ट्र की सीमा रेखा पर कौन सा जिला है? तो सही आंसर आपका बैतूल हो जाएगा। तो बैतूल जो जिला है वो जो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की सीमा रेखा का निर्धारण करता है। चलिए कुछ जानकारी आपको बताते हैं जो प्रश्न आगे बन सकते हैं। देखिए, मध्य प्रदेश का बैतूल जिला जो है वो महाराष्ट्र के साथ में सीमा साझा करता है। और कौन कौन से जिले हैं जो महाराष्ट्र के साथ में सीमा साझा करते हैं, सारे जिलों की हम यहाँ पर आपको नाम बता दे रहे हैं। देखिए तो देखिए आठ जिले ऐसे हैं जो महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बीच में सीमा का निर्धारण करते हैं। कौन कौन से हैं? तो बड़वानी है, खरगोन है, खंडवा है, बुरहानपुर है, बैतूल है, छिंदवाड़ा है, सिवनी और बालाघाट। ये ऐसे जिले हैं जो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की सीमा का निर्धारण करते हैं। ठीक है, चलिए एक इसमें से बहुत महत्वपूर्ण है जो बालाघाट जिला आपका है। ये बालाघाट जिला कई बार पूछा गया। बालाघाट जिला एक ऐसा जिला है जो महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ दोनों राज्यों के साथ में सीमा रेखा का निर्धारण करता है। तो बालाघाट को विशेष रूप से आपको याद रखना है। एमपी के जो प्रश्न अभी तक आ रहे हैं वो आपके अगर सिंपल प्रश्न आ रहा है तो भौगोलिक स्थिति से आ रहा है, और अगर कठिन प्रश्न आ रहा है तो फिर कठिन तो बहुत ही कठिन आ रहा है। कल पूछ लिया था कि नर्मदा का जो है आपका जो झगड़ा चल रहा है, जो बंटवारा चल रहा है, उसके लिए कौन सी समिति का निर्धारण किया गया है, तो काफ़ी टफ पूछ ले रहे हैं, और सरल पूछ रहे हैं तो इतना सरल पूछ ले रहे हैं। ठीक है, तो कुछ इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में आ रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संविधान से आज काफी सरल प्रश्न आए हैं। सही आंसर है 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। कुछ जानकारी आपको देते हैं, देखिए तो संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन हॉल में हुई थी, ठीक है, जिसे अब संसद भवन के केंद्रीय कक्ष के नाम से जाना जाता है। तो याद रखना, जो पहले कॉन्स्टिट्यूशन भवन जिसे कहते थे उसे अब क्या कहते हैं, तो केंद्रीय कक्ष के नाम से जो है अब उसको जाना जाता है। ये प्रश्न आपका आगे बन सकता है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति के कार्यकाल का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो सबको पता है, सिंपल प्रश्न था, भाग पांच का है आपका, अनुच्छेद छप्पन में जो है राष्ट्रपति के कार्यकाल का वर्णन किया गया है। चलिए राष्ट्रपति के बारे में संपूर्ण जानकारी दे देते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति से डेली एक ना एक प्रश्न बनकर के आ रहा है, चाहे वो स्टेटमेंट में बनकर के आए या फिर डायरेक्ट बनकर के आए। तो चलिए देखते हैं अनुच्छेद बावन। अनुच्छेद बावन में कहा गया भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन कहता है कि सभी कार्यपालिका शक्तियां जो हैं वो राष्ट्रपति में निहित होंगी। अनुच्छेद चौवन कहता है कि राष्ट्रपति का चुनाव किस तरह से किया जाएगा, वो अनुच्छेद चौवन बताता है। अनुच्छेद पचपन बताता है कि राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया क्या होगी, वो आपका अनुच्छेद पचपन बताता है। अनुच्छेद छप्पन बताता है कि राष्ट्रपति के पद का जो है कार्यकाल कितना होगा, और यही आज आपका पूछ लिया था कि राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल किस अनुच्छेद बताया है, तो अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति के पद के कार्यकाल के बारे में बताया गया। ठीक है, तो ये सारे आपको याद कर लेने हैं। अनुच्छेद इकसठ क्या कहता है, तो राष्ट्रपति पर महाभियोग किस तरह से लगाया जाएगा उसका वर्णन अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। तो ये सारे अनुच्छेद आपको देख लेने हैं, क्योंकि ये अनुच्छेद आपको डेली एग्जाम में मिलने वाले हैं। ठीक है, अगली किसी भी शिफ्ट में आपका एग्जाम है तो आप अपने प्रश्नों को उस नंबर पर अपने नाम के साथ में जरूर भेजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सारे के सारे ऑथेंटिक जो प्रश्न हैं और सबसे पहले वो आपके अपने इसी चैनल पर देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान को कब अपनाया गया था? काफी सिंपल प्रश्न आज संविधान से आए और सारे के प्रश्न हंड्रेड परसेंट रियल हैं, बिल्कुल डाउट करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अगर आपका एग्जाम साढ़े बारह से ढाई बजे के बीच में है तो आपने इन प्रश्नों को जरूर देखा होगा। ठीक है, देखिए तो भारतीय संविधान को कब अपनाया गया था, तो आपको पता है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को अपनाया गया था। देखिए भारत का संविधान छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने इसको अपनाया था। ठीक है, और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को यह पूर्णतः लागू हो गया। अगर आपके प्रश्न पूछा जाता है कि यह पूर्णतः कब लागू होगा, तो आपको 26 जनवरी 1950 आंसर लगाना है। अगर ये पूछा जाता है कि भारतीय संविधान सभा ने कब अपनाया था, तो आपको 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास लगाना है। ठीक है, चलिए अब इसको 26 जनवरी को ही क्यों अपनाया गया था, तो देख लीजिए 26 जनवरी 1930 में पूर्ण स्वराज वक्तव्य की वर्षगांठ के रूप में इसको चुना गया था। आपको पता है लाहौर अधिवेशन हुआ था, नेहरू जी ने बोला था कि 26 जनवरी को जो है हम अपना जो है गणतंत्र दिवस मनाया करेंगे, तो उसी की याद में 26 जनवरी 1950 को इसको अपनाया गया था पूर्ण रूप से। ठीक है, चलिए स्वतंत्र भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए अपने ऐतिहासिक कार्य को पूरा करने में संविधान सभा को लगभग तीन साल यानी कि दो साल ग्यारह महीने और दो साल और ग्यारह महीने का समय लग गया था, सत्रह दिन। ठीक है, ये पूरा याद रखना है आपको बिल्कुल एज इट इज, क्योंकि ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, पटवारी में भी पूछा है और आपके आबकारी में, और आज देखिए आपके यहाँ पर पूछा ये प्रश्न रिपीट होगा। ठीक है ना, रिपीट होगा तो याद रखना दो साल ग्यारह महीने और सत्रह दिन का समय लगा था। ठीक है, या अठारह दिन भी कहीं कहीं पर आपको देखने को मिलता है। ठीक है, अठारह या सत्रह जो भी मिले बिल्कुल सही होगा। इस अवधि के दौरान इसमें कुल एक दिनों एक सौ पैंसठ दिनों के अंदर कुल ग्यारह सत्र आयोजित किए गए थे। पूरा आपको याद रखना है, ग्यारह सत्र जो है आयोजित किए गए थे आपके संविधान के निर्माण में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मीनाक्षी मंदिर कहाँ कहाँ पर? स्टैटिक जीके के काफ़ी अच्छे प्रश्न आ रहे हैं, इन सब प्रश्नों को हम एक वीडियो में कंपाइल कर देंगे, ठीक है। तो आप उस वीडियो को देख लेंगे तो सारा आपका रिवीजन हो जाएगा। जून एक जून को हम ये वीडियो अपलोड करने वाले हैं, ठीक है ना। साइंस और आपकी जीके इन दोनों को मिलाकर के वीडियो हम अपलोड कर देंगे। देखिए मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो मदुरई में जो है आपका मीनाक्षी मंदिर स्थित है। स्टैटिक जीके का यह प्रश्न है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर कहें इसे, या मीनाक्षी अम्मा मंदिर कहें, या फिर केवल मीनाक्षी मंदिर कहें, ये तीनों एक ही मंदिर के नाम है। भारत के तमिलनाडु राज्य के मदुरई नगर में स्थित है। याद रखना, अभी मदुरई पूछ लिया है, लेकिन कभी कभी क्या कहते हैं, केवल आपके स्टेट का नाम दे देते हैं। जैसे कि आपका बीजापुर वाले में दिया था, केवल केवल स्टेट का नाम दिया था। आप सबको पता था कि जो आपका गोल गुम्बज है वो बीजापुर में स्थित है, लेकिन उन्होंने बीजापुर ऑप्शन में दिया ही नहीं, उन्होंने सीधे बोला कर्नाटक, ठीक है। ऐसे आपका मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है, सबको पता है, लेकिन किस राज्य में है मदुरई, यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है। तो तमिलनाडु में मदुरई नगर स्थित है, ये आपको याद रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आईएमएफ की स्थापना कब हुई थी, एग्जैक्ट डेट आपसे पूछा है, तो याद रखना 1945 में आईएमएफ की स्थापना हुई थी। कुछ जानकारी देखिए तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है, वॉशिंगटन डीसी में। ये आईएमएफ से बहुत सारे प्रश्न बन रहे हैं, ठीक है ना। कौन कौन से बने हैं आइए आपको बताते हैं, पूरी जानकारी आपको देंगे। देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में एक सौ नवासी देश हैं। कितने देश हैं ये आपका पहले पूछा जा चुका है। इसका मुख्यालय आपका इसी एग्जाम की बात कर रहे हैं, इसका मुख्यालय पूछा जा चुका है। और आज आपका पूछ रहे इसकी स्थापना की डेट कब हुई थी। इससे पहले पूछा था कि इसका जो उप प्रबंध निदेशक है वो कौन है, तो गीता गोपीनाथ के बारे में परसों हमने आपको बताया था। गीता गोपीनाथ जो है वो आईएमएफ के उप प्रबंध निदेशक हैं। प्रबंध निदेशक कौन है, तो याद रखना क्रिस्टीना क्रिस्टलीना जो जॉर्जीवा है वो इसमें वर्तमान में आईएमएफ की प्रबंध निदेशक है, मुख्य प्रबंध निदेशक, ठीक है। यह जिम्मेदारी उन्हें बाईस दो हज़ार बाईस में दी गई थी, किसको, गीता गोपीनाथ को, ठीक है। वर्तमान में आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री कौन है, देखिए पहले गीता जो गोपीनाथ है वो वो आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री थी, लेकिन वर्तमान में इन्हें उप प्रबंध निदेशक की जो है भूमिका के लिए इनको तय किया गया, ठीक है। अभी नई नई यहाँ पर अपॉइंटमेंट हुआ इनका, इसलिए ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा था। वर्तमान में आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री कौन है, ये प्रश्न आगे बनने वाला, क्योंकि आईएमएफ को इन्होंने जो है पकड़ के रखा है, आईएमएफ से लगातार प्रश्न पूछ रहे हैं। तो वर्तमान में अर्थशास्त्री की बात करते हैं तो पियरे ओलिवर गौरीचांस जो हैं वो वर्तमान में आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री हैं। ये नाम जरूर याद रखना, आगे आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन मददगार होता है, ये तो एक तरह से फेवरेट प्रश्न बन गया है, एमपीपीबी का लगातार प्रश्न यहाँ से पूछ रहा है। तो विटामिन के जो है वो रक्त का थक्का जमाने में मददगार होता है। देखिए तो यह काम ब्लड में मौजूद प्रोथ्रोम्बिन नामक प्रोटीन, याद रखना ये प्रोटीन का नाम आपसे आगे पूछेंगे कि कौन से प्रोटीन की मदद से जो है आपका विटामिन के जो है आपका रक्त का थक्का का निर्माण करता है, तो प्रोथ्रोम्बिन नामक जो है विटामिन होता है इसकी मदद से। तो प्रोथ्रोम्बिन नाम के विटामिन के प्रोटीन के कारण इस प्रोटीन के निर्माण के लिए शरीर को विटामिन के की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो कौन सा प्रोटीन है, प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन है। कौन सा विटामिन है, विटामिन के है। ये दोनों मिलकर के रक्त का थक्का बनाते हैं, इन दोनों का नाम आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारा काम इतना नहीं केवल आपको प्रश्न बताएं और आंसर बताएं और निकल जाएं, हमारा काम ये भी है आपको प्रश्न बताएंगे, आंसर बताएंगे, पूरा डिटेल में जानकारी देंगे। इसके अलावा आगे कौन सा प्रश्न बन सकता है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देते हैं, ठीक है। तो अभी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। हरियाणा में करंट अफेयर का प्रश्न है, हरियाणा में पराली जलाने से रोकने के लिए समिति जो बनाई गई है उसके अध्यक्ष कौन है? याद रखना भूपेंद्र सिंह यादव जो हैं वो इसके अध्यक्ष हैं। अब भूपेंद्र सिंह यादव कौन है तो आइए देख लेते हैं। केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री, ये मंत्री हैं, याद रखना। भूपेंद्र सिंह यादव ने पराली जलाने की समस्या को निपटने के लिए एक कदम उठाने के लिए कार्यशाला की अध्यक्षता की है। यहाँ पर आपको ये न्यूज़ दिखा रहे हैं हम, ये न्यूज़ से जो है प्रश्न डायरेक्ट हमने जो है न्यूज़ की कटिंग से प्रश्न निकाला है कि भूपेंद्र सिंह जो है, भूपेंद्र यादव जो है ये यहाँ पर आयोग के अध्यक्ष हैं, यह आपको याद रखना है, ऑप्शन में भी दिया हुआ होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई और प्रश्न इससे रिलेटेड पूछा गया था तो वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं अगर आज आपका एग्जाम था, और कितने नंबर आपके आए हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, जिससे कि आगे हमें कट ऑफ डिसाइड करने में मदद मिल सकेगी, ठीक है। अकबर का किला कौन से किले को कहा जाता है? जिला नहीं यहाँ पर किला है। अकबर का किला कौन से किले को कहा जाता है? देखिए तो कुछ दिन पहले हमने यहाँ पर अगर ऑप्शन होते तो हम सही बता पाते, पूरे ऑप्शन हमको नहीं मिले हैं। तो अभी अगर बात करते हैं तो अजमेर के किले को अकबर का किला कहा जाता है। कहीं कहीं पर आपको जो आगरा का किला है वो भी अकबर का किला लिखा हुआ मिलता है। परसों या नरसों हमने आपको आगरा के किले के बारे में बताया था, तभी हमने आपको कहा था कि अकबर का किले के नाम से जो आगरा के किले को जाना जाता है। तो अगर ऑप्शन में आगरा का किला है तो आप आगरा का लगाएंगे, अजमेर का है तो आप अजमेर का लगाएंगे, ठीक है। देखिए क्या ऑप्शन में था, यह ऑप्शन हमें पता नहीं चल पाया है। देखिए मुगल शासक अकबर ने 1570 ईस्वी में इस किले का निर्माण कराया था। किस किले का? अजमेर के किले का, ठीक है। इसके दरवाजे बहुत बड़े बड़े हैं, साथ ही इसमें चार बुर्ज बने हुए हैं। अकबर का किला अजमेर में स्थित है। वर्तमान में यह एक सरकारी संग्रहालय, ठीक है, वर्तमान इसको सरकारी संग्रहालय बना दिया गया है। इस संग्रहालय में प्राचीन सिक्के, कवच, मूर्तियां और पुरानी पेंटिंग्स जो है वो यहाँ पर रखी गई हैं। तो अकबर का किला अजमेर में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए प्रयागराज वाला, वाला, वाला जो किला है वो भी अकबर नहीं बनवाया था, तो वो सब ऑप्शन पर डिपेंड करता है कि ऑप्शन में क्या दिया हुआ था। मेंडल के जीन मॉडल से एक प्रश्न पूछा गया था, एग्जैक्ट प्रश्न क्या है वो यहाँ पर विद्यार्थी को नहीं आता, राघवन जी को। उन्होंने ये बताया था कि मेंडल के जीन मॉडल से एक प्रश्न आया था। तो चलिए मेंडल के जीन मॉडल को यहाँ पर हम देख लेते हैं, यहाँ से ही प्रश्न बना होगा। तो मेंडल ने मटर पर कार्य करते हुए वंशागति के सिद्धांतों को बताया। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कि किस पौधे पर उन्होंने अपना कार्य किया था, तो मेंडल ने मटर के पौधे पर अपना कार्य किया था, ठीक है, जिन्हें मेंडल के आनुवंशिकता के नियम के नाम से जाना जाता है। सबसे मुख्य है प्रभाविता का नियम। तो प्रभाविता का नियम क्या है, देखिए जब दो शुद्ध गुणों जब दो शुद्ध गुणों लंबा व बौना का संकरण होता है तो प्रथम पीढ़ी में केवल प्रभावी गुण लंबा प्रकट होता है। अगर प्रथम पीढ़ी की बात करते हैं तो पहली पीढ़ी में केवल लंबा गुण ही जो है आपका निकलेगा, अप्रभावी गुण बौना अभिव्यक्त नहीं होता है। यानी पहली पीढ़ी में केवल केवल लंबा जो पौधा होगा वही आपका यहाँ पर बनेगा। ये आपका प्रभाविता का निधम नियम जो है वो किसने दिया था, तो जीन जीन मॉडल जो है मेंडल ने इसका जो है प्रभाविता का नियम दिया था। मेंडल से क्लार्क थ्योरी क्या है, बॉयल थ्योरी थ्योरी क्या है, यहाँ से प्रश्न बढ़ रहे हैं हर एक शिफ्ट में, ठीक है। और आपका सहभाजिता असहभाजिता, इनसे प्रश्न बन रहे हैं, तो सहभाजिता असहभाजिता से दो प्रश्न हर शिफ्ट में बन रहे हैं। तो आज शाम को हम लगभग सात या आठ बजे के समथिंग सहभाजिता असहभाजिता विषम सहभाजिता क्या होती है इसके ऊपर एक वीडियो बनाने वाले हैं। मुश्किल से दस मिनट की वीडियो होगी, उसको देख करके आप जरूर जाएंगे, क्योंकि पहली शिफ्ट से लेकर के अब तक लगातार यहाँ से प्रश्न बने हैं, ठीक है।
चलिए, अवतल दर्पण में बनने वाले जो प्रतिबिंब है, यहाँ से एक प्रश्न पूछा गया था कि अवतल दर्पण में प्रतिबिंब कैसे बनता है। तो चलिए देख लेते हैं, एग्जैक्ट प्रश्न तो नहीं पता है, लेकिन अवतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब से एक प्रश्न था। अगर आपको वो प्रश्न याद हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। देखिए, तो अवतल दर्पण द्वारा केवल एक स्थिति में, अर्थात जब आपका वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच में होती है, तब तब प्रतिबिंब आभासी और दर्पण के पीछे सीधा हो जाता है। देखिए, प्रश्न बनेगा कि दर, एक ऐसी स्थिति होती है जब अवतल दर्पण में जो आपका प्रतिबिंब होता है वो आभासी बनता है, दर्पण के पीछे बनता है। वो कब बनता है? जब आपकी वस्तु एफ और ध्रुव के बीच में रखी होती है। इसके अलावा जो भी आपके प्रतिबिंब बनेंगे वो सारे के सारे जो प्रतिबिंब हैं वो वास्तविक बनेंगे, उल्टे बनेंगे और दर्पण के सामने बनेंगे। केवल एक स्थिति में दर्पण के पीछे बनता है। वो स्थिति कौन सी हमने आपको ऊपर बता दी है, ठीक है। और वहीं से प्रश्न बनता है क्योंकि एकमात्र ऐसी स्थिति है जिसमें दर्पण के पीछे प्रतिबिंब बनता है, बाकी सब में दर्पण के आगे प्रतिबिंब बनता है। तो अब यहाँ से दर्पण से प्रश्न बनने शुरू हो गए हैं, तो दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंबों को आपको देख करके जाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यदि भारत का प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है तो क्या किया जाएगा? यानी कि भारत का प्रधानमंत्री बन जाता है लेकिन संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, इस स्थिति में क्या किया जाएगा? स्टेटमेंट में यह प्रश्न पूछा गया था। तो चलिए पूरे प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दे देते हैं। तो वह व्यक्ति जो संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, प्रधानमंत्री के रूप में अगर नियुक्त किया जाता है, लेकिन छः महीने के भीतर उसे संसद के किसी भी एक सदन का सदस्य बनना आवश्यक होगा। यानी कि छः महीने के भीतर उसको एक सदन का सदस्य बनना ही चाहिए, नहीं तो क्या होगा, अन्यथा वह प्रधानमंत्री नहीं रह जाता है। यह उन्नीस सौ संतानवे में सुप्रीम कोर्ट में आयोजित किया गया था, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ संतानवे में कहा था कि अगर कोई भी यहाँ पर प्रधानमंत्री बनता है, भले ही वो किसी भी सदन के, चाहे उच्च सदन चाहे निम्न सदन, किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, वह प्रधानमंत्री बन सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन छः महीने के अंदर अंदर उसे किसी न किसी एक सदन का सदस्य बनना आवश्यक है, ठीक है। तो ये प्रश्न आगे भी घुमा फिरा करके बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। चलिए अब हम यहाँ से हिंदी की बात करने वाले कि हिंदी में क्या क्या आया हुआ था, ठीक है। तो देखिए हिंदी में सबसे पहले बात करें तो तत्पुरुष समास से एक प्रश्न डेली आ रहा है। तत्पुरुष समास को आपको पढ़ करके जाना, यहाँ से पक्का बन रहा है और ऐसे मतलब सिंपली नहीं बन रहा है, यहाँ से बन रहा है अधिकरण तत्पुरुष समास कौन सा है, ठीक है। और आपका जो आपका विभक्ति होती है, में विभक्ति किस समास में देखने को मिलती है, ठीक है ना, और कर्ता ने विभक्ति किसके साथ में मिलती है, तो ये विभक्ति से भी प्रश्न यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो आपको डीपली प्रश्न पढ़ करके जाना है, तत्पुरुष समास को कम से कम आपको डीपली पढ़ करके जाना ही जाना है, ठीक है। चलिए मूल स्वर क्यों कौन कौन से हैं, तो मूल स्वर यहाँ पर दिए हुए थे ऑप्शन में, और फिर पूछा था कि इनमें से कौन सा एक मूल स्वर है, ठीक है। शब्दों को मिलाकर के शब्द निर्माण, ये कल भी आया था, दो प्रश्न हमने बताया था, कल विद्या वाला प्रश्न बना था, विद्या को कैसे बनाया गया था, और ता प्लस रा मिलकर के क्या बनेगा, रा बनेगा। फिर उसके उससे पहले आया था जा प्लस या मिलकर के क्या बनेगा, तो ज्ञा बनता है। तो ऐसे प्रश्न आपको लगातार देखने को मिल रहे हैं, तो ये आपको देख करके जाना है कि शब्दों को मिलाकर के शब्द निर्माण करते हैं तो कौन सा प्रश्न बनता है, ठीक है। दो प्रश्न आपके मुहावरे से पूछे गए थे सिंपल लेवल के, शुद्ध और अशुद्ध वाक्य, तीन प्रश्न आपके शुद्ध और अशुद्ध वाक्य से पूछे जा रहे हैं। कैसे, एक पूरा वाक्य दिया हुआ है, फिर नीचे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उसमें बता उसमें बताना है आपको कि कौन से वाक्य के कौन से भाग में त्रुटि है, ठीक है, ये आपको बताना रहता है। ऐसे तीन प्रश्न आ रहे हैं। विलोम की बात करते हैं, दो प्रश्न आपके विलोम के बने हैं, एक प्रश्न आपका समानार्थी का बना है, और कारक और विभक्ति से एक प्रश्न बन रहा है। हमने आपको पहले बताया अपादान कारक से बन प्लस जो है प्रश्न बन रहा है, अधिकरण से प्रश्न बन रहा है, तो ये आपको अच्छे से पढ़ करके जाना है, ठीक है। अभी आज काल का कोई प्रश्न नहीं आया था, पहले काल के भी प्रश्न पूछे जा रहे थे। चलिए बात करते हैं इंग्लिश की, तो इंग्लिश में पी क्यू आर एस के छह प्रश्न जिसे पैराजम्बल कहते हैं, छह प्रश्न आज आपके बने हुए हम आपसे बार बार कह रहे हैं, सर्च कर लीजिएगा P Q R S by success junction, तो ये वीडियो सर्च करेंगे, इसको देख करके जाना है। ट्रिक वाली वीडियो है, पटवारी के टाइम पे हमने बनाई थी, लगभग पचपन छप्पन हज़ार व्यूज़ अभी तक इस पर आ चुके हैं, ट्रेंडिंग में है, एक बार सर्च करेंगे तो मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है तो ये वीडियो जैसे ही खत्म होगा तो इस वीडियो के अंत में यहीं पर आपको वो वीडियो भी देखने को मिल जाएगी। इस पर आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, यहीं पर आपको वो वीडियो मिल जाएगी स्क्रीन पर ही, ठीक है। चलिए, एंटोनिम से आपके दो प्रश्न पूछे गए थे, दो प्रश्न आपके सिनोनिम से पूछे जा रहे हैं, मतलब हर एक शिफ्ट में चार प्रश्न आपके एंटोसिनो मिलकर के आ रहे हैं, ठीक है। तो उसके बाद में पैसिव वॉइस से तीन प्रश्न थे, नरेशन से दो प्रश्न थे, एक प्रश्न आपका आज आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का था, यानी एक लाइन दी हुई थी, फिर नीचे चार ऑप्शन दिए थे, फिर पूछा गया था कि बताइए इस लाइन का अर्थ इनमें से कौन सा निकल रहा है, यानी कि वही वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपका पूछा गया था। सेंटेंस एरर से भी आपके दो प्रश्न यहाँ पर देखने को मिले हैं, ठीक है। चलिए भाई, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना। चलिए मैथ्स की बात कर लेते हैं, तो मैथ्स में बात करें तो आपके सिंप्लीफिकेशन से आज ज़्यादा प्रश्न आए हैं, चार प्रश्न आज आपके सिंप्लीफिकेशन के देखने को मिले हैं। समय एवं कार्य से दो प्रश्न हैं, एक प्रश्न आपका ट्रेन से देखने को मिला है, और मात्रक बदलना, कल आपका हेक्टेयर वाला पूछा था कि एक हेक्टेयर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, आज भी मात्रक बदलने से प्रश्न पूछा गया, तो मात्रकों को आपको देख करके जाना है। समय और दूरी से एक प्रश्न है, एक प्रश्न आपका आज माध्य का पूछा गया है, कल भी माध्य का एक प्रश्न पूछा था। एक प्रश्न आपका एवरेज से पूछा है और दो प्रश्न परसेंटेज के, सी I S I से एक प्रश्न ही पूछा गया है, सिक्कों के अनुपात से एक प्रश्न पूछा है, एरिया और वॉल्यूम से एक प्रश्न पूछा है, ज्योमेट्री का मात्र एक प्रश्न आया, तो एडवांस जो है ज़्यादा आ नहीं रहा है, तो एडवांस के पीछे ज़्यादा आपको भागना नहीं है, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पर टॉप फाइव स्कोर की बात करते हैं तो आज हमको टॉप फाइव स्कोर जो मिले हैं वो है इकहत्तर नंबर, सत्तर नंबर, फिर अड़सठ नंबर, फिर सत्तावन, फिर बावन। यही आज यहाँ पर टॉप फाइव स्कोर हमको देखने को मिले हैं। बाकी लोग तो बहुत से कहते हैं सर मेरे नवासी नंबर आ गए, एक तो कह रहा है मेरे सौ में से सौ नंबर आ गए, मैंने कहा भाई बहुत बढ़िया, तेरा सिलेक्शन हो गया है, ठीक है ना। तो ये आपका सेकंड शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस था, इसे सेकंड भी कह सकते हैं, इसको फर्स्ट भी कह सकते हैं, क्योंकि व्यापम ने कुछ ऐसा कर दिया समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Success junction, जहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। सत्ताईस तक, सत्ताईस तारीख तक की पीडीएफ वहाँ पर डल चुकी है। आज शाम को चार बजे अट्ठाईस वाली पीडीएफ डल जाएगी और ये उनतीस वाली पीडीएफ जो है वो आज कल शाम को आपको मिलने वाली है, ठीक है। इस टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है। इसके अलावा ये हमारा टेलीग्राम दूसरा चैनल है Success junction लाइव, इसको जरूर ज्वाइन कर लेंगे क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी किताबें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी। जैसे यादव सर के क्लास नोट्स हैं, मैम की जो इंग्लिश की बुक है वो फ्री मिल जाएगी, फॉर्मूला बुक जो है आपका ब्रह्मास्त्र वो यहाँ पर आपको फ्री में मिल जाएगा। तो बहुत सारी किताबें यहाँ पर free of cost PDF form में डली हुई हैं, इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पर आप अपनी समस्या भी पूछ सकते हैं और बहुत सारे लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं जो आपकी समस्या का निराकरण भी करेंगे, ठीक है। बाकी अब भाई वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, भाई दोस्तों तक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आपको जरूर दबा लेना है। और अगर आपका किसी भी शिफ्ट में, अगले किसी भी शिफ्ट में आपका एग्जाम है तो भाई एक घंटे के भीतर, एग्जाम खत्म होने के एक घंटे के भीतर आपको इस नंबर पर अपने सभी प्रश्न, जितने प्रश्न आपको दो प्रश्न, तीन प्रश्न, जितने प्रश्न आपको याद हैं, आपको इस नंबर पर अपने प्रश्नों को जरूर से जरूर सेंड कर देना है अपने नाम के साथ में, ठीक है। चलिए जल्दी मिलते हैं आज शाम वाली शिफ्ट में। देखिए अभी तक आपका एक दो दिन से थोड़ा सा डिस्टर्ब चल रहा था, आपका एग्जाम एनालिसिस सारी शिफ्टों का नहीं आ पा रहा था, लेकिन आज से आपकी सभी शिफ्टों का exam analysis time to time आपके पास में आने वाला, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं थर्ड शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।